हेलो, आज हम एक नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे जिसका नाम है functions. आप ऑलरेडी इस चैप्टर को पढ़ चुके हैं 11th class में, जहां आपने इस चैप्टर के बेसिक्स पढ़े थे, जैसे कि functions क्या होता है, relations क्या होते हैं, domain क्या होता है, रेंज क्या होता है, और ऐसी बहुत सारी आपने छोटी छोटी चीज़ें पढ़ी थी ऑलरेडी 11th class में। अब हम इस चैप्टर में हम पढ़ेंगे कुछ और properties of functions and functions के कितने टाइप्स होते हैं, ये सब चीज़ें हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे। तो इस चैप्टर में आगे बढ़ने से पहले हम एक बार relations को रिवाइज कर लेते हैं। रिलेशन होता क्या है? मान लो हमारे पास दो नॉन एम्प्टी sets हैं, set A and set B। अब हमने इन दोनों sets का कार्टेशियन प्रोडक्ट किया तो हमारे पास एक नया सेट आएगा। अब ये जो रिलेशन है इसको हम डिनोट करते हैं आर से, और ये आर एक ऐसा सेट होता है जो ए क्रॉस बी का सबसेट होता है। फॉर एग्जाम्पल हमारे पास यहाँ पर दो sets हैं A and set B। Set A के एलिमेंट्स हैं टू थ्री और सेट बी के एलिमेंट्स हैं वन फोर सिक्स नाइन। अब इन दोनों के बीच में रिलेशन क्या है? रिलेशन ये है कि टू फोर से रिलेटेड है एंड टू सिक्स से भी रिलेटेड है, थ्री सिक्स से रिलेटेड है एंड थ्री नाइन से भी रिलेटेड है। तो अगर हमें इसे लिखना है इन रोस्टर फॉर्म तो हम लिखेंगे इस तरह से, that is R is a set जिसके एलिमेंट्स हैं two comma four, two comma six, three comma six and three comma nine. अब हमें देखना है कि जो सेट है ए और ए एंड बी, इनका कार्टेशियन प्रोडक्ट क्या होगा। तो ये भी एक सेट होगा जिसके एलिमेंट्स मैंने यहां पर लिखे हुए हैं। अब क्या इस सेट आर के एलिमेंट्स ए क्रॉस बी में भी लाई करते हैं, तो हम चेक कर लेते हैं। पहला एलिमेंट है two comma four, two comma four A cross B में लाई करता है, टू कॉमा सिक्स भी ए क्रॉस बी में लाई करता है, similarly three comma six and three comma nine भी ए क्रॉस बी में लाई करते हैं। तो यहां से हम देख सकते हैं कि जो सेट आर है ये ए क्रॉस बी का सबसेट है, मतलब कि जो आर है ये ए और बी में एक रिलेशन है। तो इस तरीके से हम किसी रिलेशन को डिफाइन करते हैं, मतलब कि ये है कि जो सेट आर होता है या रिलेशन आर होता है वो ए क्रॉस बी का सबसेट होता है। अब यहाँ पर इंपॉर्टेंट बात जो आपको नोट करनी है वो ये है कि जो सेट ए होता है इसे हम कहते हैं domain. यहाँ पर domain के एलिमेंट्स हैं टू कॉमा थ्री। जो सेट बी होता है इसे हम कहते हैं कोडोमेन। जो कोडोमेन है वो उसके एलिमेंट्स हैं वन फोर सिक्स एंड नाइन, ये कोडोमेन हो गया। और जो रेंज होती है, जो एलिमेंट्स मैप होते हैं उसे हम कहते हैं रेंज। तो यहाँ पर जो एलिमेंट्स मैप हो रहे हैं वो हो रहे हैं फोर सिक्स नाइन, तो इसे हम कहेंगे रेंज। तो इस तरीके से हम रिलेशन को डिफाइन करते हैं। आई होप आपको रिलेशन क्लियर हो गया होगा।
अब हम पढ़ेंगे टाइप्स ऑफ Relations. ये तीन टाइप के होते हैं, पहला है रिफ्लेक्सिव, दूसरा है सिमेट्रिक और तीसरा है ट्रांजिटिव। अब ये होते क्या हैं, इनको हम देखेंगे वन बाय वन। यहाँ पर हम एक रिलेशन आर डिफाइन करते हैं इन सेट ए, और अगर किसी एक सेट ए में एक एलिमेंट है ए और हमने इसका किया Cartesian product, that is A cross हमने इसका निकाला, तो हमारे पास एक एलिमेंट ए कॉमा ए आएगा। तो ये ए कॉमा ए अगर सेट आर में प्रेजेंट है तो हम कहेंगे जो रिलेशन आर है ये रिफ्लेक्सिव रिलेशन होगा। अब सेकंड केस में मान लो हमारे पास सेट ए में दो एलिमेंट्स हैं ए और बी, और हमने इसका किया कार्टेशियन प्रोडक्ट, दैट इज हमने ए क्रॉस ए निकाला, तो हमारे पास एक एलिमेंट क्या आएगा, एक आएगा हमारे पास ए कॉमा बी। अगर ये ए कॉमा बी सेट आर में प्रेजेंट है तो बी कॉमा ए भी सेट आर में प्रेजेंट होना चाहिए। अगर ये कंडीशन सेटिस्फाई होती है तो हम कहेंगे जो रिलेशन आर है वो सिमेट्रिक रिलेशन होगा। तीसरे केस में अगर हमारे पास मान लो सेट ए में तीन एलिमेंट्स हैं ए बी और सी, तो हमने ऐसा अगर किया कार्टेशियन प्रोडक्ट, हमने अगर इसका ए क्रॉस ए निकाला तो हमारे पास एलिमेंट्स आएंगे A comma B, B comma C और ए कॉमा सी। तो अगर हमारे पास सेट आर में ए कॉमा बी प्रेजेंट है, बी कॉमा सी भी प्रेजेंट है, तो फिर ए कॉमा सी भी प्रेजेंट होना चाहिए, तब जाके जो रिलेशन आर है वो ट्रांजिटिव रिलेशन कहलाएगा। यानी कि अगर ये दो कंडीशन, अगर ये दो, अगर ये दो एलिमेंट्स प्रेजेंट है ए कॉमा बी और बी कॉमा सी, तो इसको भी प्रेजेंट होना चाहिए, तब जाके रिलेशन आर ट्रांजिटिव होगा। तो अगर कोई रिलेशन रिफ्लेक्सिव भी है, सिमेट्रिक भी है और ट्रांजिटिव भी है, तो हम कहेंगे वो रिलेशन इक्विवेलेंस रिलेशन कहलाएगा। अब हम एक एग्जाम्पल सॉल्व करेंगे। इसमें हमारे पास एक सेट है सेट ए जिसके एलिमेंट्स हैं फोर फाइव सिक्स और हमें साथ में एक रिलेशन दिया हुआ है जिसके एलिमेंट्स फोर कॉमा फोर है, फाइव कॉमा फाइव है एंड सो ऑन। हमें प्रूव करना है ये जो रिलेशन है आर ये रिफ्लेक्सिव है, पर ये ना ही सिमेट्रिक है और ना ही ट्रांजिटिव है। तो इसको प्रूव करने के लिए हम तीनों कंडीशन अप्लाई करेंगे, रिफ्लेक्सिव, सिमेट्रिक और ट्रांजिटिव वाली। तो फर्स्ट कंडीशन थी रिफ्लेक्सिव की, जिसमें बोला हुआ था कि अगर किसी सेट में ए में एलिमेंट है ए तो आ, सेट आर में ए कॉमा ए प्रेजेंट होना चाहिए। यहाँ पर हमारे पास सेट में पहले एलिमेंट है फोर, तो सेट आर में फोर कॉमा फोर प्रेजेंट होना चाहिए, तो फोर कॉमा फोर सेट आर में प्रेजेंट है। And five comma five since A में प्रेजेंट है तो five comma five, sorry five A में प्रेजेंट है तो फाइव कॉमा फाइव आर में प्रेजेंट होना चाहिए। एंड सिक्स ए में प्रेजेंट है तो सिक्स कॉमा सिक्स भी ए में प्रेजेंट, आर में प्रेजेंट होना चाहिए। तो सिंस हमारे पास ये तीनों एलिमेंट्स आर में प्रेजेंट हैं तो हम कह सकते हैं ये जो रिलेशन है ये रिफ्लेक्सिव रिलेशन है।
अब सेकेंड कंडीशन देखेंगे सिमेट्रिक वाली। उसमें हमने बोला था कि अगर हमारे पास सेट ए में दो एलिमेंट्स हैं ए कॉमा ए और बी, और अगर A comma B set R में प्रेजेंट है तो बी कॉमा ए भी सेट आर में प्रेजेंट होना चाहिए। यहाँ पर ए है फोर और बी है फाइव, तो फोर कॉमा फाइव अगर सेट आर में प्रेजेंट है तो फाइव कॉमा फोर भी सेट आर में प्रेजेंट होना चाहिए। लेकिन यहाँ हमारे पास यहाँ पर सिर्फ फोर कॉमा फाइव आर में है बट फाइव कॉमा फोर आर में प्रेजेंट नहीं है, तो हम कह सकते हैं जो रिलेशन आर है ये सिमेट्रिक नहीं है। एंड थर्ड केस जो था सिमेट्रिक ट्रांजिटिव का, इसमें बोला था कि अगर A comma B set R में प्रेजेंट है, बी कॉमा सी भी सेट आर में प्रेजेंट है, तो ए कॉमा सी भी आर में प्रेजेंट होना चाहिए। यहाँ पर ए है फोर, बी है फाइव और सी है सिक्स। यहाँ पर फोर कॉमा फाइव आर में प्रेजेंट है, फाइव कॉमा सिक्स भी आर में प्रेजेंट है, तो यहाँ पर फोर कॉमा सिक्स भी आर में प्रेजेंट होना चाहिए था, लेकिन यहाँ पर फोर कॉमा सिक्स आर में प्रेजेंट नहीं है, तो हम कह सकते हैं जो रिलेशन आर है ये ट्रांजिटिव रिलेशन नहीं है। तो इस तरीके से हम किसी सवाल को प्रूव करते हैं, सॉल्व करते हैं using conditions of reflexive, symmetric and transitive. अब हम कंटिन्यू करेंगे functions को। functions क्या होते हैं? functions Relations के स्पेशल केस होते हैं। मान लो हमारे पास uh, दो sets हैं, सेट ए और सेट बी। तो अगर सेट ए के एलिमेंट का एग्जैक्टली एक ही इमेज होगा सेट बी में तो उसे हम फंक्शन कहेंगे। फॉर एग्जाम्पल यहाँ हमारे पास दो sets हैं, set A and set B. Set A के एलिमेंट्स हैं ए कॉमा बी और सेट बी के एलिमेंट्स हैं एक्स वाई जेड। तो अगर ए का एग्जैक्टली एक ही हम यहाँ पर इमेज होता तो ये फंक्शन होता, पर यहाँ पर ए के दो इमेजेस हैं, एक एक इमेज है एक्स और दूसरा इमेज है वाई। तो सिंस यहाँ पर ए के दो इमेजेस हैं, ये फंक्शन नहीं है। लेकिन इस केस में यहाँ पर ए के एक ही इमेज है एक्स और बी का यहाँ पर भी एक ही इमेज है वाई, तो ये फंक्शन है। तो इसलिए हम कहते हैं जनरल कि अगर एक ही सेट ए के एक एलिमेंट का एग्जैक्टली एक इमेज है सेट बी में तो वो फंक्शन कहलाएगा। इसे हम देखते हैं अब ग्राफिकली। ग्राफिकली में देखने के लिए हम क्या करेंगे, हम यहाँ पर टेस्ट करेंगे वर्टिकल लाइन का। तो मान लो हमारे पास एक ग्राफ है फंक्शन का जो कि इस तरह से है। अगर हम कोई ऐसा वर्टिकल लाइन ड्रॉ कर सकते हैं जो ग्राफ को दो बार कट कर सकता है एग्जैक्टली एक एक्स पे, तो वो फंक्शन नहीं होगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर दो वाई के लिए एग्जैक्टली एक एक्स की वैल्यू आ रही है, तो ये फंक्शन नहीं होगा। जबकि इस वाले केस में यहाँ पर एक एक्स के लिए एग्जैक्टली एक ही वाई की वैल्यू मिलने वाली है आपको, तो ये फंक्शन होगा। तो आपको नोट करना है कि जब भी कोई फंक्शन के ग्राफ में आप एक वर्टिकल लाइन ड्रॉ करते हैं तो वो वर्टिकल लाइन ग्राफ को एक ही एक्स पे दोबारा कट करती है, तो ग्राफ फंक्शन का नहीं होगा, जबकि ऐसा ग्राफ फंक्शन का होगा। तो इस तरह से हम फंक्शन को भी टेस्ट करते हैं।